दो किलो मिश्री, एक किलो मेथी दाना 500 ग्राम तारा मीरा 500 ग्राम सौंफ 500 ग्राम जीरा। नमस्कार पशुपालक भाइयों, आज मैं आपको आपके pashuo me dudh bdhane ka 100% गारंटेड नुस्खा बताऊंगा। मैं जो नुस्खा बताऊंगा उस नुस्खे को अगर आप मात्र 10 दिन तक अपने पशुओं को खिलाते हैं तो आपके पशुओं में 4 से लगाकर 6 लीटर तक दूध बढ़ेगा। लेकिन इस नुस्खे को मेरी बताई गई विधि, मेरी बताई गई मात्रा और मेरे द्वारा बताए गए समय पर अगर आप खिलाएंगे तो आपका 100% रिजल्ट देखने को मिलेगा। पशुपालक भाइयों, आपको 2 किलो मिश्री लेनी है। मिश्री को अच्छी तरह से पीस लेवे। मिश्री खिलाने से पशुओं में बहुत ज़्यादा फायदे हैं। मिश्री से पशुओं में 100% दूध बढ़ता है। मिश्र-, मिश्री से पशुओं के ऊपर अलग ही तरह की चमक देखी जा सकती है। अगर आप पशु को बेचना चाहते हैं तो भी आप पशु को मिश्री खिला सकते हैं। मिश्री से 100% दूध बढ़ता है। सेकंड चीज़ आपको लेनी है मेथी दाना। मेथी दाना पशुओं के लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद प्रोडक्ट है। मैंने मेथी दाना के ऊपर कंप्लीट वीडियो बना रखा है और उसमें मेथी दाना के सारे फ़ायदे बता रखे हैं कि मेथी दाना में क्या-क्या फ़ायदे हैं। उसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, दूध बढ़ाने की क्षमता पाई जाती है, बीमारियों से लड़ने की क्षमता पाई जाती है। मेथी में हज़ारों तरह के फ़ायदे हैं, इसलिए आपको 1 किलो मेथी दाना लेना है। तीसरी चीज़ आपको लेनी है तारा मीरा। पशुपालक भाइयों, तारा मीरा का मैंने एक ऐसा चमत्कार देखा जो पशुओं में 100% कारगर है और ऐसा चमत्कार आप भी देखा होगा। अगर आपके पशुओं में एक समस्या होती है मेन जू और चिचड़ी की समस्या, जिस समस्या के कारण पशुओं का दूध तो गिरता ही है, साथ में पशु बीमार रहता है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है और जू चिचड़ी की इलाज पशु, पशुपालक भाइयों के लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन इसका सबसे आसान इलाज है तारा मीरा। आपको कुछ भी नहीं करना है, पशुओं को सिर्फ तारा मीरा दोगे आप और आपके पशुओं में जू चिचड़ी की समस्या खत्म हो जाएगी। ये एक अद्भुत चमत्कार है जो मैंने देखा है। तो आपको 500 ग्राम तारा मीरा लेनी है। उसके अगली चीज़ आपको लेनी है 500 ग्राम जीरा। 500 ग्राम जीरा लेवे और उसके साथ में 500 ग्राम सौंफ लेवे। इन सारे प्रोडक्ट को मिक्स कर लेवे और मिक्स करने के बाद में अच्छे से पीस लेवे। मेथी दाना को, सौंफ को, जीरा को, तारा मीरा को और मिश्री को मात्रा मैंने आपको बता दी है, उस मात्रा में लेवे, अच्छी तरह से पीस लेवे। पीसने के बाद में इसको 500 ग्राम आपको प्रतिदिन पशुओं को खिलाना है और नियमित रूप से 10 दिन तक देवे। आपके पशुओं में 100% रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके पशुओं में दूध की मात्रा बढ़ेगी, पशुओं का शरीर हष्ट-पुष्ट होगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी तथा पशु के ऊपर आपको एक अलग तरह की चमक देखने को मिलेगी। पशुपालक भाइयों, यह फॉर्मूला दुधारू पशुओं को खिलाएं। दुधारू पशुओं में यह फॉर्मूला बहुत ज़्यादा कारगर है। इसके अलावा आप गाभिन पशु को भी दे सकते हैं। गाभिन पशु को अगर ये देते हैं तो पशु ब्याने के बाद में अच्छा दूध देता है और दुधारू पशु को देते हैं तो दुधारू पशु में 100% दूध की मात्रा बढ़ती है। 500 ग्राम इसको खिलाना है।
या तो इसको आप फीड जो आप आटा देते हैं उसमें मिक्स करके भी खिला सकते हैं, या फिर आप इसको डायरेक्ट भी खिला सकते हैं, क्योंकि इसका स्वाद अच्छा होता है तो पशु डायरेक्ट भी खा लेते हैं। समय की कोई निश्चितता नहीं है, सुबह भी खिला सकते हैं आप, शाम को भी खिला सकते हैं। कोशिश करेगी शाम को खिलाए, क्योंकि मेथी दाना में क्या होता है कि मेथी दाना के कारण दूध में हल्की सी बदबू आती है, जिस कारण दूध निकालने के बाद शाम को खिलाएं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। पशुपालक भाइयों, हम पशुपालन से संबंधित ऐसी साइंटिफिक वीडियो और जानकारी देते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि आपको पशुपालन से संबंधित ऐसी सटीक जानकारी प्राप्त होती रहे। वीडियो को लाइक कर लेवे तथा कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको पशुपालन में किस तरह की समस्या आ रही है, हम उस समस्या का हंड्रेड परसेंट निस्तारण करके आपको देंगे। जय जवान जय किसान।